जो लोग मेरे इस चैनल पर नए हैं या फिर मेरा ये वीडियो किसी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं, वो मेरा YouTube channel Political Tamasha with dr.arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स एकदम टाइम पर मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियोस इन्फॉर्मेटिव लगते हैं, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है तो आप अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं, या तो इसके पेट्रॉन बन करके या फिर इसकी मेंबरशिप लेकर के। पेट्रॉन बनने का लिंक मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, जिस पर क्लिक करके आप अपने इस चैनल के पेट्रॉन बन सकते हैं। और मेंबर बनने का लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अलग से दिया गया है, जिस पर क्लिक करके आप अपने इस चैनल की मेंबरशिप ले सकते हैं या फिर आप दोनों ही कर सकते हैं। तो चलिए आज के सियासी तमाशे के सफर को शुरू करते हैं। gaza जंग ने वेस्टर्न बैक्ड कॉन्फ्लिक्ट का विरोध करने वाले ग्लोबल साउथ के दिग्गजों के बीच सहयोग को काफी तेज कर दिया है। रूस की अगुवाई वाले bricks और iran की अगुवाई वाले रेजिस्टेंस धुरी मिलकर यूएस फ्री वेस्ट एशिया को आकार देने में बेहद तेजी से लगे हुए हैं। तो एसेंशियली हमारे पास इसराइली प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू का एमिग्रेशन या annihilation plan versus West Asia के जाने माने तजुर्बेकार एक्सपर्ट एलेस्टेयर क्रुक का प्लान, जिसे उन्होंने यादगार तौर से साइक्स पिको इज डेड, मतलब साइक्स पिको मर चुका है। दोस्तों, इस फ्रेज यानी साइक्स पिको इज डेड का मतलब है कि bricks में अरब और iran को शामिल करने से वेस्ट एशिया में नियमों और कानूनों को फिर से लिखा जाएगा, जिससे ज़ायनी प्रोजेक्ट को जबरदस्त नुकसान होगा। इस बार इस बात की भी बेहद मजबूत पॉसिबिलिटी है कि gaza में Israel के सर्टिफाइड वॉर क्राइम्स पर मुकदमा चलाया जाएगा, क्योंकि फिलस्तीनी, अरब और मुस्लिम मेजॉरिटी वाले मुल्क फुल bricks सपोर्ट के साथ तेल अवीव और उसके आर्म्ड फोर्सेस को कोर्ट में घसीट कर ले जाने के लिए एक ग्लोबल साउथ रिकॉग्नाइज्ड कमीशन बनाएंगे। दागी आईसीसी यानी इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट को भूल जाएं, क्योंकि ये लॉर्डशिप के रूल्स बेस्ड ऑर्डर के लिए डेडिकेटेड यानी समर्पित है। bricks इंटरनेशनल कानून को ग्लोबल सीन में फिर से आगे लाने में मदद करेगा, जैसा कि 1945 में यूएन के वजूद में आने से पहले किया गया था। gaza नरसंहार भी ग्लोबल साउथ के सभी लैटिट्यूड्स को और ज्यादा इंक्लूसिव होने के लिए मजबूर कर रहा है, जैसे कि हमारे अंदर छुपा हुआ general wisdom pre modern history के गहराई में जाने के लिए मजबूर कर रहा है।
कॉन्शियंस यानी ज़मीर रखने वाला हर शख्स फिलिस्तीन को लेकर हर कुछ जानने में लगा हुआ है। क्लैरिफिकेशन खोजने के लिए अपने आप में गहराई से खुदाई करने के लिए मजबूर हुआ है। इसका मतलब है कि सच जानने के बाद अब वो सभी फिलिस्तीनियों के साथ है। जैसा कि दिख रहा है कि वेस्ट इस स्टैंड को रिफ्यूज करता है, वैसे ही bricks और ग्लोबल साउथ को भी वेस्ट कबूल नहीं करता है, क्योंकि उन्होंने अभी तक अपना काम नहीं किया है। नस्लवादी जातीय पर फोकस आइडियोलॉजी की तरफ से करी जा रही एक तरफा कार्रवाई का मतलब फिलिस्तीन मसले का फाइनल सोल्यूशन निकलने में कैपेबल ही नहीं है। फिर भी इससे ये चौंकाने वाली पॉसिबिलिटी भी खुलती है कि जब ज़ायनी प्रोजेक्ट पर से पर्दा हटाने के लिए सिग्नल आएगा तो कोई भी ताकत एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस यानी रेजिस्टेंस की धुरी को रोकने के लिए जरूरत के मुताबिक मजबूत नहीं होगी। उस वक्त तक एक्सिस यानी धुरी राष्ट्र के पास सुप्रीम मोरल इंपेरेटिव होगी, जिसे ग्लोबल लेवल पर आबादी की तरफ से रिकॉग्निशन हासिल होगी। तो अब दुनिया इसी मुकाम पर खड़ी है। नपुंसकता और नेसेसिटी के बीच गर्मा गर्म सिमिलरिटी का असेसमेंट करा जा रहा है और माना जा रहा है कि डेडलॉक टूट जाएगा, शायद हम सभी की उम्मीदों से भी जल्दी। ये पिछले डेडलॉक के साथ कंपैरिजन को डिस्क्लोज करता है, मतलब हिब्रू सिविलाइजेशन के बेडौल बेकार वर्जन और उभरते इस्लामी राष्ट्रवाद के बीच मौजूदा डेडलॉक। कुछ जानकार इसे सिविलाइजेशन ऑफ इस्लाम कहते हैं। ये दिखता है कि दुनिया दिसंबर 2021 में कहाँ थी, जब इनडिविजिबिलिटी ऑफ सिक्योरिटी पर रूस के तरफ से पेश करी गई ट्रीटीज को मानने से इनकार कर दिया गया था वॉशिंगटन के तरफ से। हार्टलैंड और रिमलैंड के बीच क्लैश से पीसफुल तरीके से बाहर निकलने का ये आखिरी मौका था। हेगमोन ने इसे रिजेक्ट किया, फिर रूस ने अपना खेल दिखाया और लॉर्डशिप के डाउनफॉल को बेहद तेजी से तेज कर दिया गया। डोनबास की सीढ़ियों से लेकर वेस्ट एशिया की ऑयल फील्ड्स तक गाना एक ही है, मल्टीपोलर ग्लोबल साउथ, जिसका रिप्रेजेंटेशन तेजी से bricks का एक्सपेंशन करके किया जा रहा है। मोरल, सियासी और फाइनेंशियल कोलैप्स के रसातल में डूबे उग्र डरे हुए कंट्रोल से बाहर इंपीरियलिज्म वेस्ट से मैनेज कुछ भी नहीं हो पा रहा है। दोस्तों, 10 दिन पहले रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर putin ने ईरानी राष्ट्रपति से मिलने के लिए मॉस्को वापस जाने से पहले अमीरात के राष्ट्रपति मोहम्मद बिन जायद MBZ और Saudi crown prince Mohammed bin Salman MBS से मिलने के लिए यूएई और सऊदी अरब का दौरा किया था। डिप्लोमेटिक सोर्सेज के तरफ से कंफर्म करा गया है कि इन तीनों ही बैठकों में तीन मुद्दे थे।
gaza, ओपेक प्लस और bricks का एक्सपेंशन। बेशक ये तीनों मुद्दे आपस में जुड़े हुए हैं। रूस, सऊदी अरब खासकर ओपेक प्लस पर और रूस यूएई इन्वेस्टमेंट के साथ साथ रूस iran की स्ट्रैटेजिक साझेदारी खतरनाक स्पीड से डेवलप हो रही है। इससे पूरे वेस्ट एशिया में डिफेंस इंटरकनेक्शन में पहले से ही भारी बदलाव आ रहा है। अब gaza जंग के चलते Israel के लिए लॉन्ग टर्म में बेहद संजीदा मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। putin ने ईरानियन प्रेसिडेंट इब्राहिम रईसी को कुछ ऐसा बताया जो कई लेवल्स पर एक्स्ट्राऑर्डिनरी था। जब मैं iran के ऊपर से उड़ान भर रहा था तो मैं तेहरान में उतरना चाहता था और आपसे मिलना चाहता था, लेकिन मुझे बताया गया कि आप मॉस्को आना चाहते हैं। हमारे देशों के बीच रिश्ते तेजी से बढ़ रहे हैं। My best wishes to the supreme leader जो सपोर्ट करते हैं हमारे मुल्कों की रिलेशंस को। putin का iran के ऊपर उड़ान भरने का रेफरेंस सीधे तौर पर चार armed Sukhoi S U thirty five S के गठन से जुड़ता है, जो बिना किसी लैंडिंग या ईंधन भरने के मॉस्को से अबू धाबी तक 4000 किलोमीटर में putin के विमान को एस्कॉर्ट करते हैं। जैसा कि हर स्टंड मिलिट्री एनालिस्ट ने टिप्पणी करी है कि एक अमेरिकी एफ थर्टी फाइव बिना ईंधन भरे मैक्सिमम ढाई हजार किलोमीटर तक उड़ान भरने में कैपेबल है। फिर भी सबसे अहम हकीकत यह है कि एम बी जेड और एम बी एस दोनों ने अपने अपने रीजन में रूसी S U thirty five escorts को ऑथराइज किया है, जो कि डिप्लोमेटिक हलकों में बेहद अनयूजुअल बात है। और ये दुनिया को अहम कंक्लूजन की तरफ ले जाता है कि हवाई शतरंज की बिसात पर एक चाल के साथ ईरानी प्रेसिडेंट रईसी के साथ बाद में मिलकर मॉस्को ने चार काम पूरे करे हैं। putin ने साबित कर दिया है कि एक नया वेस्ट एशिया है जहां अमेरिकी इन्फ्लुएंस एक सेकेंडरी एक्टर्स हैं। रूसी अलगाव के नियोकॉन पॉलिटिकल मिथ को तबाह कर दिया है, मिलिट्री सुप्रीमेसी वर्चस्व का डेमोन्स्ट्रेशन करके। और जैसे जैसे रूस की bricks प्रेसिडेंसी की शुरुआत नजदीक आ रही है तो यह साफ होता जा रहा है कि रूस ने अपने सभी अहम जियोपॉलिटिकल और जियो इकोनॉमिक कार्ड्स बरकरार रखे हैं। ओरिजिनल पांच bricks लेड बाय रूस चीन स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप फर्स्ट जनवरी 2024 को तीन अहम West Asian power Iran, Saudi Arab और यूएई के लिए अपने दरवाजे खोलेंगे। मल्टीपोलर पावर हाउस में उनका दाखिला इन देशों को एक एक्सेप्शनल प्लेटफॉर्म देगा।
रूस चीन के तरफ से खेला गया लॉन्ग टर्म सोफिस्टिकेटेड खेल वेस्ट एशिया को जियो इकोनॉमिक्स और जियो पॉलिटिक्स में एक पूरे बदलाव की तरफ ले जा रहा है। यकीनन पिछले कुछ दिनों में मॉस्को में डिटेल चर्चाओं का सबसे गर्मा गर्म फोकस ये है कि वो उस पॉइंट पर पहुंच सकते हैं जहां एक सिग्नल रेजिस्टेंस की एक ठोस धुरी को उजागर करेगा। फिलहाल दुनिया ने छिटपुट हमले देखे हैं। हिजबुल्लाह ने दक्षिणी लेबनान सरहद के सामने Israel के कम्युनिकेशन टावरों को तबाह कर दिया है। इराक के रेजिस्टेंस फोर्सेस ने इराक और सीरिया में अमेरिकी ठिकानों पर हमला किया और यमन के अंसारुल्लाह ने इसराइली जहाज़ों के लिए रेड सी को ठोस तरीके से ब्लॉक कर दिया है। ये सब अभी तक एक ठोस कोऑर्डिनेटेड ऑफेंस बनता है और ये वॉशिंगटन में जो बिडेन एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर की हताशा को साफ करता है। इन अफवाहों के साथ कि अमेरिका चाहता है कि Israel क्रिसमस और जनवरी की शुरुआत के बीच gaza जंग को खत्म कर दे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी दूसरे नए सियासी तमाशे के साथ। जय हिंद, सत्यमेव जयते, अल्लाह हाफिज। दोस्तों, हमारा पूरा वीडियो और दूसरे और वीडियोस देखने के लिए हमारा YouTube channel political Tamasha with dr arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स एकदम टाइम पर मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियोस इन्फॉर्मेटिव लगते हैं, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है तो आप अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं, या तो इसके पेट्रॉन बन करके या फिर इसकी मेंबरशिप लेकर के या फिर दोनों ही तरीके से। पेट्रॉन बनने का और मेंबरशिप लेने का दोनों का ही लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अलग-अलग दे दिया गया है। और आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं हमारे ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर। मेरा ट्विटर हैंडल है at the rate of Arshi Aziz Khan. Thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में।